सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। मेरी उससे जान पहचान फ्रांस में हुई थी। तो किसी लड़की के बारे में कह रहा है कि I got acquainted with her in France. I got acquainted with her in France, यानी मेरी उससे जान पहचान फ्रांस में हुई थी, तब से हम साथ में रह रहे हैं। We have been living together ever since. We have been living together ever since, यानी तब से हम साथ में रह रहे हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि काश मेरी ज़िंदगी तुम्हारे जैसी होती। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I wish I had your life. So friends, जब भी हमें इस तरीके से बोलना हो कि काश मेरी ज़िंदगी तुम्हारे जैसी होती, तो इसे इंग्लिश में बोलेंगे I wish I had your life. तुम्हें जो पसंद आता है तुम करते हो। You do what you like. You do what you like, यानी तुम्हें जो पसंद आता है तुम करते हो। You do what you like. तो इसके जवाब में कह रहा है इसकी बात सुन करके, हर चीज़ हमेशा ऐसी नहीं होती जैसी दिखती है। Everything isn't always what it seems. Everything isn't always what it seems. कह रहा है कि हर चीज़ हमेशा ऐसी नहीं होती जैसी दिखती है। Everything isn't always what it seems. मुझे ऐसी ज़िंदगी जीना में मज़ा नहीं आता। I don't enjoy living such a life. I don't enjoy living such a life. कह रहा है कि मुझे ऐसी ज़िंदगी जीने में मज़ा नहीं आता। I don't enjoy living such a life. तो कह रही है कि कभी-कभी हम चीज़ों की इतनी कदर नहीं करते जितनी हमें करनी चाहिए। इसे इंग्लिश में बोलेंगे sometimes we don't value things as much as we should. Sometimes we don't value things as much as we should. कह रही है कि कभी-कभी हम चीज़ों की इतनी कदर नहीं करते जितनी हमें करनी चाहिए। तुम्हारा चेहरा मुझे जाना पहचाना सा लगता है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे your face seems familiar to me. क्या हम पहले कभी मिल चुके हैं? Have we ever met before. Have we ever met before. क्या हम पहले कभी मिल चुके हैं? Have we ever met before. लोग तुमसे इतना डरते क्यों हैं? सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये लड़की इससे पूछ रही है कि why are people so afraid of you. Why are people so afraid of you, यानी लोग तुमसे इतना क्यों डरते हैं? Why are people so afraid of you. तो इसके जवाब में कह रहा है कि क्योंकि मैं पैसों के लिए लोगों को मारता हूँ। Because I kill people for money. Because I kill people for money. ये पूछ रही है ना कि why are people so afraid of you, तुमसे लोग इतना डरते क्यों हैं? तो इसके जवाब में कह रहा है कि because I kill people for money, क्योंकि मैं पैसों के लिए लोगों को मारता हूँ। तो कह रही है कि तुम जैसे लोग कभी खुश नहीं रह सकते। इसे इंग्लिश में बोलेंगे people like you can never be happy. People like you can never be happy. तो कहना चाह रही है कि तुम जैसे लोग, यानी जैसे तुम हो ऐसे लोग कभी भी खुश नहीं हो सकते, खुश नहीं रह सकते। People like you can never be happy. लोगों की मजाक मत उड़ाओ। यहाँ पर ये समझा रही है, कह रही है कि don't make fun of people. Don't make fun of people, यानी लोगों की मजाक मत उड़ाओ। Don't make fun of people. तुम्हें बूढ़े लोगों के प्रति दयालु रहना चाहिए। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you must be kind to old people. You must be kind to old people. कह रही है कि तुम्हें बूढ़े लोगों के प्रति दयालु रहना चाहिए। You must be kind to old people.
बूढ़े लोग इज्जत के हकदार हैं। Old people deserve respect. Old people deserve respect यानी बूढ़े लोग इज्जत के हकदार हैं। Old people deserve respect. तुम अक्सर लोगों को गुस्सा दिला देती हो। You often make people angry. You often make people angry यानी तुम अक्सर लोगों को गुस्सा दिला देती हो। You often make people angry. कम से कम सबके सामने तो उसे इस तरह से मत डांटो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर इसे समझा रहा है, कह रहा है कि कम से कम सबके सामने तो उसे इस तरह से मत डांटो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे at least don't scold her this way in front of everyone. At least don't scold her this way in front of everyone यानी कम से कम सबके सामने तो उसे इस तरह से मत डांटो। At least don't scold her this way in front of everyone. तो इसकी बात सुनकर ये कह रही है कि बेहतर होगा तुम अपना मुंह बंद रखो। You had better shut your mouth. You had better shut your mouth यानी बेहतर होगा तुम अपना मुंह बंद रखो। You had better shut your mouth. मैं तुम जैसे लोगों से रोज़ मिलता हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I meet people like you every day. I meet people like you every day. So इस तरीके से हम बोल देते हैं ना कि हम तेरे जैसे लोगों से बहुत रोज़ मिलते हैं। ऐसे ये बोल रहा है किसी से कि I meet people like you every day, मैं तुम जैसे लोगों से रोज़ मिलता हूँ। तो इसके जवाब में कह रहा है कि मेरे जैसा कोई नहीं है। There is no one like me. There is no one like me यानी मेरे जैसा कोई नहीं है। There is no one like me. तुम मुझे सिर्फ कुछ ही महीनों से जानते हो। You have only known me for a few months. You have only known me for a few months. कह रही है कि तुम मुझे सिर्फ कुछ ही महीनों से जानते हो। You have only known me for a few months. इसीलिए तुम्हें नहीं पता। That's why you don't know. That's why you don't know. इसीलिए तुम्हें नहीं पता। That's why you don't know. मैंने अपनी अधिकतर ज़िंदगी अमेरिका में बिताई है। I have spend most of my life in America. I have spend most of my life in America यानी मैंने अपनी अधिकतर ज़िंदगी अमेरिका में बिताई है। मैं यहाँ यूरोप में सिर्फ तीन सालों से हूँ। I have only been here in Europe for three years. कह रही है कि I have only been here in Europe for three years. तो इसे समझा रही है, कह रही है कि I have spend most of my life in America, मैंने अधिकतर अपनी ज़िंदगी अमेरिका में गुजारी है। मैं यहाँ यूरोप में सिर्फ तीन सालों से हूँ। I have only been here in Europe for three years. So friends, यहाँ पर ये बोल रही है कि मुझे अपने जैसे लोग पसंद हैं। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I like people similar to myself. I like people similar to myself यानी मुझे अपने जैसे लोग पसंद हैं। I like people similar to myself. तुम जैसे लोगों से तो मैं बहुत नफरत करती हूँ। I hate people like you the most. I hate people like you the most यानी तुम जैसे लोगों से तो मैं बहुत नफरत करती हूँ। I hate people like you the most. अगर मैं मर गई तो मेरे बच्चों का ख्याल कौन रखेगा? इसे इंग्लिश में बोलेंगे who would look after my children if I died. Who would look after my children if I died. कह रही है कि अगर मैं मर गई तो मेरे बच्चों का ख्याल कौन रखेगा। Who would look after my children if I died.
अगर तुम सरेंडर कर दो तो तुम्हारी जानें बख्श दी जाएंगी। यहाँ पर इसे कह रहा है कि your life will be spared if you surrender, your life will be spared if you surrender, यानी अगर तुम सरेंडर कर दो तो तुम्हारी जानें बख्श दी जाएंगी। आगे कह रहा है कि तुम पर चोरी का आरोप है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you are accused of theft, you are accused of theft, यानी तुम पर चोरी का आरोप है, you are accused of theft. तो इसके जवाब में कह रहा है कि मेरा चोरी से कोई लेना देना नहीं है, I have nothing to do with the theft, I have nothing to do with the theft, यानी मेरा चोरी से कोई लेना देना नहीं है, I have nothing to do with the theft. मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, I am being falsely accused, I am being falsely accused, यानी मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, I am being falsely accused. तुम्हारी कार तो मेरी जैसी है। सो फ्रेंड्स, इसकी कार देखकर कह रहा है कि your car is similar to mine, your car is similar to mine, यानी तुम्हारी कार तो मेरी जैसी है, your car is similar to mine. मेरे पास तो ये कार पाँच सालों से है, I have had this car for five years. तो यहाँ पर ये टाइमिंग बता रहा है कि मेरे पास ये कार इतने सालों से है। तो इसे इंग्लिश में बताएंगे जैसे कि पाँच साल कह रहा है, हम बोलेंगे I have had this car for five years, यानी मेरे पास ये कार पाँच सालों से है। मैं बस एक बात कहना चाहूँगी, इसे इंग्लिश में बोलेंगे I would just like to say one thing, I would just like to say one thing, यानी मैं बस एक बात कहना चाहूँगी, I would just like to say one thing. यहाँ कभी वापस मत आना, don't ever come back here, don't ever come back here, यानी यहाँ कभी वापस मत आना। यहाँ पर इस लड़के से कह रही है कि I would just like to say one thing, मैं बस एक बात कहना चाहूँगी, don't ever come back here, यहाँ कभी वापस मत आना। इंग्लिश सीखना उतना भी मुश्किल नहीं है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बच्ची इससे कह रही है कि इंग्लिश सीखना बहुत मुश्किल है, तो कह रहा है कि English is not all that difficult to learn, English is not all that difficult to learn. तो जब भी आपको कहना हो कि इंग्लिश सीखना उतना भी मुश्किल नहीं है, तो इंग्लिश में बोलेंगे English is not all that difficult to learn. तुम्हें बस प्रैक्टिस करते रहना होगा, you just have to keep practising, you just have to keep practising. कह रहा है कि तुम्हें बस प्रैक्टिस करते रहना होगा, you just have to keep practising. अच्छी इंग्लिश बोलने का सिर्फ यही एक तरीका है, that's the only way to speak English fluently.